हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम जो विषय पढ़ रहे हैं, कैसे लिखे कहानी के अंतर्गत कथानक के पात्र या कथानक जो कहानी लिखी जाती है उसके जो महत्वपूर्ण अंग हैं उसके बारे में समझेंगे, जो कि वीडियो का दूसरा भाग है। तो आइए अब हम समझते हैं कथानक के अंग। कथानक का पूरा स्वरूप होता है, इसके तीन अंग होते हैं, प्रारंभ, मध्य और अंत। अर्थात कथानक का पूरा स्वरूप होता है, कथानक न केवल आगे बढ़ता है बल्कि उसमें द्वंद्व के तत्व भी होते हैं जो कहानी को रोचक बनाए रखते हैं। द्वंद्व के तत्वों से अभिप्राय होता है यह है कि परिस्थितियों में इस काम के रास्ते में यह बाधा है, यह बाधा समाप्त हो गई तो आ, तो आगे कौन सी बाधा आ सकती है, या हो सकता है कि एक बाधा के समाप्त हो जाने या किसी निष्कर्ष पर पहुँच जाने के कारण कथानक पूरा हो जाए। कथानक की पूर्णता की शर्त यही होती है कि कहानी नाटकीय ढंग से अपने उद्देश्य को पूरा करने के बाद समाप्त हो। अंत में तक कहानी में रोचकता बनी रहनी चाहिए। यह रोचकता द्वंद्व के कारण ही बनी रही पाएगी। अब देखिए, कोई भी अगर कहानी है, अगर आप कोई भी अगर समस्या है या कोई भी एक विषय है, अगर उसमें सहमति आप दर्शा रहे हैं तो कहानी आगे नहीं बढ़ेगी। द्वंद्व अगर होगा, आप अगर कह रहे हैं कि मैं आपकी बात से असहमत हूँ, तभी तो कहानी आगे बढ़ेगी, तभी तो वो कौन से नाटकीय ढंग से किस तरह से वो आगे बढ़ना है, मैं तुम्हारी बात से सहमत नहीं हूँ, बहुत सी बाधाएँ आएँगी, फिर उसके बाद अंत में एक बेहतरीन कहानी निर्मित होती है और अंत में उसका जो क्या कहते हैं, हम कहते हैं ना कि एंड जो होता है वो सफल होता है। आइए दूसरा पहलू क्या है, कहानी जब हम लिखते हैं पहला कथानक हो गया, फिर आ जाइए कथानक के अंग के अंतर्गत कथानक का देशकाल और स्थान। हर घटना, पात्र, समस्या का अपना देशकाल और स्थान होता है। कथानक का स्वरूप बन जाने के बाद कहानीकार कथानक के देशकाल और स्थान को पूरी तरह समझ लेता है, क्योंकि ये कहानी को प्रामाणिक और रोचक बनाने के लिए बहुत आवश्यक है। जैसे यदि अस्पताल का कथानक है तो अस्पताल का पूरा परिवेश, ध्वनियां, लोग, कार्य, व्यापार और लोगों के पारस्परिक संबंध, नित्य घटनाएँ, घटने वाली घटनाएँ आदि का जानना आवश्यक है। अब आ जाइए कथानक के पात्र। अगर आपने कहानी लिखी है, उसमें जो कहानी है, उसके जो कथा है, उसके पात्र क्या मायने रखते हैं। देश काल, स्थान और परिवेश के बाद कथानक के पात्रों पर विचार करना चाहिए। हर पात्र का अपना स्वरूप, स्वभाव और उद्देश्य होता है। कहानीकार के सामने पात्रों का स्वरूप स्पष्ट होना चाहिए। इससे पात्रों का चरित्र चित्रण करने एवं संवाद के लेखन में आसानी होगी। पात्रों का अध्ययन कहानी की एक महत्वपूर्ण और बुनियादी शर्त है।
कौन से पात्र की किस परिस्थिति में क्या प्रतिक्रिया होगी, यह भी कहानीकार को पता होना चाहिए। असल में कहानीकार और उसके पात्रों का निकटतम संबंध होना चाहिए। आगे आ जाइए पात्रों का चरित्र चित्रण, जो चर, जो आपने चरित्र तैयार किए हैं, निर्मित किए हैं, काल्पनिक जो भी चरित्र आपने, उसका चित्रण आपने किस तरह से, उसका कैरेक्टर कैसा है वो बताना है। चरित्र और पात्रों के चरित्र चित्रण करने अर्थात उन्हें कहानी में कथानक की आवश्यकता अनुसार अधिक से अधिक प्रभावशाली ढंग से लाने के कई तरीके। इसमें एक है पात्रों के गुणों का बखान करना, जैसे श्याम बड़ा परोपकारी है, वह दूसरों को दुख में दुख नहीं देख सकता। चरित्र चित्रण का यह तरीका प्रभावहीन और आउटडेटेड है। पात्रों का चरित्र चित्रण उनके क्रियाकलापों, संवादों तथा दूसरों के द्वारा बोले गए संवादों के माध्यम से भी प्रभावशाली होता है। जैसे शाम शामू ने दादा की दुकान से उस आदमी का निराश लौटते देखा जिसके पास पैसे कम थे। उसने दुकानदार को पैसे दिए और दवा लेकर उस व्यक्ति को दे दिया। पात्रों का चरित्र चित्रण पात्रों की अभिरुचियों के माध्यम से भी होता है। अलग अलग प्रकार के लोगों की अभिरुचियों भी अलग अलग होती हैं। जैसे जंगल में खतरनाक जानवरों की तस्वीरों या तस्वीरें खींचने वालों की अभिरुचि अलग होगी, जबकि सूदखोर साहूकार की अभिरुचि अलग होती है। इंटरेस्ट। अब आइए महत्वपूर्ण बात, पात्रों के संवाद। कहानी में पात्रों के संवाद बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। संवाद के बिना पात्र की कल्पना मुश्किल है। संवाद ही कहानी को पात्र को स्थापित, विकसित करते हैं और कहानी को गति देते हैं, आगे बढ़ाते हैं। जो घटना या प्रतिक्रिया कहानीकार होती हुई नहीं दिख सकता, उसे संवादों के माध्यम से सामने लाता है। इसलिए संवादों का महत्व बराबर बना रहता है। पात्रों के संवाद लिखते समय यह अवश्य ध्यान में रहना चाहिए कि संवाद पात्रों के स्वभाव और पूरी पृष्ठभूमि के अनुकूल हो, वह उसके विश्वासों, आदर्शों और स्थितियों के भी अनुकूल होने चाहिए। संवाद लिखते समय लेखक गायब हो जाता है और पात्र स्वयं संवाद बोलने लगते हैं। उदाहरण के लिए किसी मजदूर के संवाद ऐसे होने चाहिए कि केवल संवाद सुनकर ही श्रोता को पता चल जाए कि कौन बोल रहा है, यह आदमी क्या करता है, इसकी पृष्ठभूमि क्या है, आदि आदि। संवाद छोटे, स्वाभाविक और उद्देश्यों के प्रति सीधे लक्षित होने चाहिए। संवादों का अनावश्यक विस्तार बहुत सी जटिलताएँ पैदा कर देता है। मतलब कि जो आप डायलॉग्स, जो संवाद, जो आपका कैरेक्टर बोल रहा है, तो उस वो बहुत लंबे लंबे नहीं होने चाहिए, छोटे और सधे हुए होने चाहिए। कहानी का चरमोत्कर्ष, इसे कहानी का क्लाइमेक्स भी कहा जाता है। इसका चित्रण बहुत ही सावधानी से करना चाहिए क्योंकि कहानी के पात्र या भाव के अतिरिक्त अभिव्यक्ति चरम उत्कर्ष के प्रभाव को कम कर देती है। इस बारे में सबसे अच्छा यह होता है कि चरम चरम उत्कर्ष पाठक को स्वयं सोचने और लेखकीय पक्षधरता की ओर आने के लिए प्रेरित करें। लेकिन पाठक को यह भी लगे कि उसे स्वतंत्रता दी गई है और उसने जो निर्णय निकाले हैं अपने, उसके अपने हैं। कथानक में द्वंद्व। कथानक में द्वंद्व का अपना विशेष योगदान होता है। द्वंद्व ही कथानक को आगे बढ़ाता है। यदि दो व्यक्ति किसी बात पर सहमत हैं और उनमें द्वंद्व नहीं है तो बात आगे नहीं बढ़ सकती, परंतु असहमति होने पर बातचीत सरलता से आगे बढ़ जाती है। कहानीकार अपने कथानक में द्वंद्व के बिंदुओं को जितना स्पष्ट रखेगा, कहानी भी उतनी ही सफलता से ही आगे बढ़ेगी। कहानी लेखन की कला सीखने के लिए आवश्यक है कि कहानियाँ पढ़ी जाएँ, उनका विश्लेषण किया जाए। कहानी लेखन सिखाने की प्रक्रिया यस में यही सबसे अधिक कारगर माध्यम होता है। कोई ये नहीं कि कोई हम आपके रूल्स एंड रेगुलेशन, कोई एक सिद्धांत हम आपको पकड़ा दें कि कहानी इस तरह से लिखी जाती है। बेहतरीन प्रेमचंद की, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की बहुत अनगिनत साहित्यकार, साहित्य जगत से जुड़े हुए जो लोग हैं, उन्होंने कहानियां लिखी हैं। जब आप उनको पढ़ते हैं तो कला आपके अंदर विकसित होती है, तब हम बेहतरीन कहानी लिख सकते हैं। तो अब हमने ये प्रस्तुत किया है कैसे लिखते हैं कहानी भाग दो, जो कि अंतिम वीडियो है इस विषय की। उम्मीद है मुझे ये आपको ये विषय स्पष्ट हो गया होगा। अगला हम जो करेंगे वो है नाटक पर वीडियो, कि हम नाटक कैसे लिखा जाता है उस पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।